जै हिन जै भार दोस्तों मैं जित फोजी सुंगर पूरिया और आप देख रहे हमारा यूटूब चैनल ओम स्पोर्ट्स का एडमी तो साम दोस्तों आज हम बात करने वाड़े हैं NDA1 एक्जाम के बारे में जो की Union Public Service Commission UPSC के दवारा लिया जाता है और ये एड़िटाइज है 04-2020 तो दोस्तों ये इसका नोटिफिकेशन रिलीज कर दिया गया है NDA1 के एक्जाम के बारे में और ये बताया गया है कि जो ये एक्जाम की जो अप्लिकेशन है ये 30 दिसंबर 2020 को शुरू हो जाएंगे फारम आपके और इसकी लास्ट डेटर 19 जनवरी 2021 शाएं 6 बज़े तक वो जो जिन बच्चों ने भी भारतिये सेना वायू सेना या नो सेना सभी में जो अफसर बनना चाते हैं जिनोंने अपने दिल में भारत माता की सेवा करने का सपना संजोया है जो अफसर बनकर भारत की सेवा करना चाते हैं जो भी मेरे भाई पढ़ाई लिखाई में अच् रखते हैं और एंडिये के फारम बरने के लिए जो देट दी गई है वो 30 दिसंबर 2020 से लेकर 19 जनुवरी 2021 तक साइं 6 वजे तक है अब जो इस फारम बरने के लिए जर्नल और OVC के लिए 100 रुपे का चालान है और SC और ST के लिए कोई भी चालान नहीं है और ये आप नेट बै ID, phone number और आपकी जो पूरी contact detail वगरा चाहिए होती है वो तो आप फारम भर सकते हैं इसके लिए जो लास्ट डेट है वो 19 जनुवरी 2021 साइंच है अब जे तक है और NDA1 का जो अग्जाम डेट है वो 18 अप्रेल 18 अप्रेल 2021 को और इसके लिए जो एड्मिट कार्ड है वो मार्च 2021 में रिलिज कर दिये जाएंगे विकैंसी के लिए अभी तक कलियर नहीं हुआ है कितनी है कितनी नहीं इसके लिए आप NDA NDA का मतलब होता है दोस्तों National Defense Academy ये खडग वासला में है पुना के पास जो पुना है अपना सहर माराष्टर में वहाँ पर एक जगए खडग वासला वहाँ पर है NDA Academy और एक Naval Academy है उसके बाद जो भी कैडिट जो भी मेरे भाई है फारम बरना चाहते है NDA के Naval Academy के Air Force के तो वो फारम अपलाई कर सकते हैं इसके लिए जो एज का टोफ रखी गई है वो जुलाई 2002 से लेकर एक जुलाई 2005 के बीच बच्चे का जनम होना चाहिए जो भी फारम बरने वाला कंडिडेट है उसका और इसके लिए जो भी मेरे भाई पलस टू में पढ़ रहे हैं जो पलस टू से इनके लिए साइंसाइड होना जरूरी है फिजिक्स मेत और एनी सब्जेक्ट किसी भी बोर्ड से हो और फारम बर सकते हैं फारम बरने के लिए जो आप ओनलाईन फारम बरेंगे इसके लिए और यह अग्जाम आपको बताए दिया और इसमें बताया गया कि जो यूनियन अप्रोक्स वेकैंसी इन आर्मी नेवी एर फोर्स रगूटमेंट दो हजार इकीस कंडिडेट कैन अप्लाई बिट्वीन तीस बारा दो हजार बीस से उननीस जनुरी दो हजार इकीस के बीच में अप्लाई कर सकते हैं और कंडिडेट रीड दा फुल नोटिपिकेशन इलिजिबली आपके पास में इलिजिबली सारे डोकूमेंट ओने चाहिए ड़ूफ होने चाहिए डरस डिटेर और बेसिक कोंटक्ट डिटेर वगरा इस परकार से आप जो भी भायी फार्म बरना चाहते हैं और बारतिये सेना में वाईू सेनानो सेना में अफसर बनकर सेना में भारतिय नो सेना और वायू सेना में अफसर बन सकते हैं और देश की सेवा कर सकते हैं बेस्ट ओब लग दोस्तो आपका वाय जीत फुद्जी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में दिये गए घंती के निशान को दबाना ना भूले